कि इस वीडियो में हम बात करने वाली Kriff Thankfully है कि हमारे छो वाइलेस माउस रहता है उसमें एक छीज़ हमें देखने के लिए मिलती है यह पर जो है एक ढिप आइ का बटन ठीक है यह ढिप आइका बटन जो है क्या करता है और ठीक है अब मैं आप पर आपको यूज करके दिखाऊंगा लगा के दिखाऊंगा लेकिन इसका मतलब एक दफ़े में पहले सिंपली बता देता हूं यह हमारे जो माउस की स्पीड को यहां पर जो भी आप इसको कुछ भी बोल सकते हैं पॉइंट बोल सकते हैं जो भी बोलना चाहिए उसको थोड़ा फास्ट कर देता है ठीक है पॉइंटर जो होता है वो हम अपने मोबाईल की इससे भी कर सकते हैं त्यूंकि इसमें मैं आपक प्रोब्लम यह जो है कहीं से भी चलेगा मैं डोंगल को पने फोन में एटैच कर लेता हूँ यूएजबी के साथ जिससे के मैं यहाप पर आपको डीपी जो यह डीपी आई है उसको सही से यूज कैसे करते हैं यह भी आपको बताऊंगा सबसे पहले हम इसको लगा लेता अब यह हमारा यहाँ पर हो गया USB के साथ हमारा यहाँ पर फोन में डोंगल लग जाएगा यह लग चुका है यहाँ पर अब यह जो आप देख रहे हैं यहाँ पर अगर चल रहा है ठीक है यह लाइट देखल अभी फिलाल चला नहीं है हम इसको सही से एक और बार किलिक करके सेट अप कर लेते हैं तो अब फिलाल यहाँ पर चल चुका है ठीक है अब मैं आपको दिखाता हूँ हूँ इसका मतलब क्या होता है ठीक है अब अब धीखे अब जो यह एंगल ले लिजा आप इस एंगल को देख लिजे यह अमारा जो है यहाँ पर यह आ रहा है इसका पॉइंट ठीक है अब इसको हम निचलाते हैं अब यहाँसे देख लीजे अब हम ओपर कित्वी देर में लेकर जाएंगे इसको ठाइक के इस फरीके से इपर तक चला जया हमारा है इस 형al को भी पार का लिए questo बटन को हहाँ पर अभff कि यहीं पर ही खतम हो चुका है यानिके पोच चुका है तो इससे आपकी speed increase हो जाएगी वैसे आप अपने phone से इसको increase कर सकते हैं जैसे settings में जाते हैं और laptop का या PC का भी अलग-अलग हो सकता है अब यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पर एडिक्शनल सेटिंग्स में जाते हैं और यहाँ पर जो है अपने language input पर जाते हैं और यहाँ से mouse keyboard mouse and trackpad पर pointer speed को increase कर सकते हैं इससे बहुत ज्यादा increase हो जाएगी ठीक है इससे जाते हैं झाल किहां झाल जात तो ब 것이 that rocket ले जासकते हैं वह अब अपनी मर्जी से जयट कर सकते हैं जो आपको करना हो ज्यादा लग सकती है ज्यादा कम लक्सी है तो कम लग सकते हैं कि आभी नॉर्मल है और इससे कम करेंगी तो पूरा हिला देंगे ना तो तब भी जाए गए ठीक है अब यहां पर आपको पता चल गया होगा कि डी पी आई क्या है ठीक है यूज भी करके मैं आपको दिखा दिया है अगर यहां पर आपको वीडियो ची लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को सस्क्राइब भी कर दीजेग झाल